नमस्कार दोस्तों, आज की लर्निंग में हमने स्टार्टिंग किया है एक चार्ट से, और चार्ट आप देख पा रहे होंगे, और इस चार्ट में पिछले एक साल की जो ट्रेंड कहता है जो लगातार एक हायर टू हायर पे गया था, उसके पीछे का क्या कारण रहा, और यहाँ से लेकर के जो अपनी हायर टू हायर को टच ना कर पाती कभी, उसको लेकर के क्या कहे, जो लोअर टू लोअर को लगातार क्या कर रही है, एक तोड़ की निकल जाती है, मतलब डिप के लिए तैयार हो जाती है। इस तरह के ग्राफ को लेकर के आज चर्चा करेंगे जिस कंपनी का इसका नाम है इंद्रायणी बायोटेक लिमिटेड। आखिर कंपनी करती क्या है और कंपनी के जो निवेशक की बात करें, कंपनी में करीब करीब कह सकते हैं कि पच्चीस हज़ार के, आ, की भीड़ है। इस इंटरेस्टेड पर्सन की बात करूं तो पच्चीस हज़ार शेयर होल्डर की बात करूं तो ये ऐसा आंकड़ा कहती है, मैं नहीं कहता हूं जून तक का डेटा कहती है। अब इस कंपनी को लेकर के क्या क्या हुआ और क्या क्या चल रहा है। इंद्रायणी बायोटेक जो कंपनी है उनमें देखा जाए तो इंक्लूसिव ग्रोथ की बात करती है, इनके पास ढेर सारा ब्रांड्स की बात करती है और अलग अलग ब्रांड से क्या होने वाला है, इतना सारा ब्रांड से पैसा क्या कमाती है और स्टॉक मार्केट की ऐसा ट्रेंडिंग क्या बना जो इसमें थोड़ा सा गिरावट का सेंटीमेंट देखने को मिला है। जहाँ पे कम, जहाँ पे बिजनेस यूनिट की बात करें कंपनी को लेकर के, यहाँ पे कुछ दर्शाती है जहाँ पे देखने को मिलती है कि बस ढेर सारा अलग अलग लेबर्स में इनके बिजनेस, बिजनेस यूनिट्स हैं, अलग अलग ब्रांड्स को लेकर के, हेल्थ केयर सेक्टर को लेकर के अच्छी खासी कामकाज देखने को मिलता है, चाहे एग्रीकल्चर सेक्टर को है, प्राइम सेक्टर की बात करें, मतलब कह सकते हैं अलग अलग सेक्टर की कंपनियां हैं और कामकाज करती है, जिसका नाम है इंद्रायणी बायोटेक। कंपनी का यहाँ पे देखा जाए तो company hospitality engineering service provide करती है और एक तरह से फूड्स लाइन के अंदर भी कंपनी का निकल के आती है। आखिर इन सब के पीछे मार्केट में ऐसा क्या सेंटिमेंटल बना जो लगातार यहाँ पे बिकवाली का प्रेशर चल रहा है, अर्थात लगातार प्रॉफिट बुकिंग का प्रेशर चल रहा है। तो क्या चलने के जानने के प्रयास करेंगे। जहाँ पे कंपनी की तरफ देखा जाए तो बुक वैल्यू कहता है तेरह का, इंट्रिंसिक वैल्यू के बाद कहती है इनसे comparing to the book value is the rated the best. अब सवाल आता है कि कंपनी में जो कंपेरेटिव टू the sectors हैं उसमें भीड़ का क्या क्या कारण है। तो कहती है जो इसी सेक्टर की जो बाकी कंपनियां हैं, अब यहाँ पे सेक्टर को डिफाइन करना थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है, पता है क्यों? ये जो सेक्टर है ये सेक्टर का आंकड़ा देती है किस सेक्टर से पता है, होटल एंड रेस्टोरेंट सर्विसेज, जबकि कंपनी का कामकाज और भी सेक्टर में कहती है hospitality and health care sector के अंदर। इसीलिए फिलहाल यदि इसी के अकॉर्डिंग यदि चलता है तो मार्केट को लिए लगता है ये इस के हिसाब से पंद्रह लोगों की भीड़ है, मतलब अर्निंग पर शेयर के अकॉर्डिंग फिफ्टीन एक्स का भीड़ कहता है, लेकिन बाकी कंपनियों में इसका दो, दो सौ परसेंट से ज़्यादा का भीड़। इसीलिए मार्केट की सेंटिमेंटल ये बन रही है, क्या अर्निंग के बेसिस पे कितना कहता है, तो कहता है केवल और केवल तीस परसेंट की अर्निंग करती है, तो कम नहीं है। यदि फेस वैल्यू के अकॉर्डिंग देखा जाए तो तीस परसेंट की अर्निंग कम नहीं होता। इसके अकॉर्डिंग मार्केट में आर ओ सी भी चौदह परसेंट, आर ओ ई की बात भी करीब ग्यारह परसेंट का आंकड़ा कहता है। और मार्केट ने इसको दिए देखा तो हायर टू हायर सौ रुपये तक को टच करती हुई नजर आती, लेकिन लोअर टू लोअर ये चालीस को लगातार क्या कर रही है, गिरती नजर आती। इसके गिरने के पीछे कुछ कारणों को समझने की प्रयास करेंगे, जहां पे निवेशक करीब पच्चीस हज़ार के आसपास कहता है और यहाँ पे करंट रेशियो और डेट्स रेशियो को लेकर के हम क्या करेंगे, रिकंसिलेशन करेंगे, जहां प्रमोटर की होल्डिंग केवल तैंतीस परसेंट बची है और उस तैंतीस परसेंट में प्रमोटर ने पंद्रह परसेंट की होल्डिंग को प्लेस करके रखा है, जो कि एक डिमेरिट की बात कर। इन सभी फैक्टरों को, इन सभी हाईलाइट के प्रति जो वहाँ पे हमने किया है उसके लिए क्या करेंगे, हम are to are को समझेंगे, जिसका नाम है रिस्क टू रिकंसिलेशन को। फ्रॉम the कहाँ से, इसका नाम हमने रखा है F two T two test करेंगे, जहाँ पे फंडामेंटल टू टेक्निकल ट्रेंड को एक समझने की प्रयास करेंगे। तो चलिए जानते हुए समझने के प्रयास करते हैं कंपनी को लेकर के कुछ फैक्ट को क्या कहना है। जहाँ पे यहाँ पे दिखाती है कंपनी जो हमारा क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस का जो इनकम सोर्स है उसमें ये दर्शाती है कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक ठीक ठाक था, लेकिन यहाँ से लेकर के यहाँ तक में गिरावट है, जो कि संकेत देखेगा करीब 25 परसेंट की गिरावट के साथ साथ नेट प्रॉफिट मार्जिन में करीब करीब तीन सौ सत्तावन परसेंट की उछाल बनाती है। कहाँ पे, प्रॉफिट के आंकड़ा से। ऐसे ईयर एंड ईयर बेसिस का यदि डेटा को तरफ देखें तो कहती है यहाँ से लेकर के यहाँ तक का ग्रोथ लेवल क्या है, लगातार भागती हुई नजर आती है। एक जमाना था जब कोविड का समय आया था और कोविड में बहुत ज़्यादा पिटाई हुआ था इस सेक्टर को लेकर के, चाहे हॉस्पिटलिटी और फूड इंडस्ट्री, जिसके कारण यहाँ पे देखने को मिला यदि पिछले साल से कंपेयर किया गया तो दो दो परसेंट के आसपास और अर्निंग नेट प्रॉफिट मार्जिन में करीब करीब अट्ठाईस परसेंट के आसपास। इसी चीज़ को यदि ट्रेंडिंग व्यू की तरफ देखा जाए तो ट्रेंडिंग व्यू हमारे सामने ये दिखता है कि जो चौदह करोड़ के आसपास स्टार्ट होती होती आज पैंतालीस करोड़ तक को टच करती है, लेकिन जून में थोड़ा सा दिक्कत के साथ साथ बंद होती नजर आती है। और प्रॉफिट का जो आंकड़ा था वो करीब करीब साढ़े चार पाँच करोड़ के आसपास पहुंचती हुई नजर आई थी, लेकिन यहाँ पे आकर के कौन से ऐसे खतरा मोड़ लिया जिसका गिरावट, जबकि कंपनी में पहले कंपैरिजन टू द पिछले साल पीरियड से देखा जाए तो यहाँ क्या था, यहाँ दो करोड़ की सवा दो करोड़ इंटरेस्ट खर्च हुआ था। लेकिन इनके लिए एक क्या है, एक चीज देखने को मिलती है कि March to March, March to March में देखिए तो अदर सोर्स ऑफ इनकम भी कंपनी जनरेट करती है, लेकिन लास्ट दो साल में ही जनरेट करती है।
कब करती है? लास्ट दो साल में जनरेट। इससे पहले ऐसा कोई भी आंकड़ा नहीं छूती नजर आती। जबकि कंपनी में यदि profitability year on year basis की चर्चा करें तो कंपनी करीब करीब डेढ़ सौ करोड़ को टप को टच करके आगे निकल चुकी है। प्रॉफिट का भी आंकड़ा करीब करीब दस करोड़ को दर्शा। ये कुछ आंकड़ा था इसको लेकर के, जहां दस करोड़ के बेसिस पे यहाँ पे आंकड़ा किया गया, जिससे इसमें गिरावट था, लेकिन पिछले दस बारह महीने के डेटा में इनके लिए उछाल बनाती हुई नजर आती है। अब एक सवाल यहाँ पे हमेशा आता है जिसको लिए कहते हैं हम आर टू आर करना, अर्थात पहले पी एल का वो पार्ट है जो कि दिखावा करती है, भाई इतना प्रॉफिट है इतना नुकसान है, लेकिन इसके पीछे कुछ कारणों को जानेंगे जो कि बैलेंस शीट में छुपी हुई है। उसके लिए हमें समझना पड़ेगा इनकी बैलेंस शीट उन रग रग को, जहाँ पे सबसे पहला एंगल कहता है कंपनी को लेकर के जो क्या इनके पास बोरोइंग का सिचुएशंस क्या है और इसका यूटिलाइजेशन की बात क्या है, आखिर यूज कहाँ कर रही है। तो ये दर्शाती है हमने पैसा तो लिया, पैसा का यूज कहाँ करते हैं, तो कहती है कि हमने पैसा का यूज तो कहाँ दिखाया, कहती है फिक्स एसेट्स तो बनाया नहीं, ज़्यादा नहीं बनाया, बनाया तो लेकिन ज़्यादा नहीं बनाया, लेकिन बाकी पैसा कहाँ गया जी? तो बाकी पैसा कहती है जो कंपनी इनके पास करीब करीब उधार भी रखा हुआ है चालीस करोड़। अब यहाँ पे समझने वाली बात होगी जो भाई कंपनी जो है होटल्स में डील करती है, फूड्स में डील करती है या हॉस्पिटलिटी मैनेजमेंट में डील करती है। इनमें देखा गया कि चालीस करोड़ का यदि इनका मार्केट में रिस्क है, रिस्क के पीछे नंबर ऑफ डे कितना कहता है, कहता है तीन महीने का, मतलब नब्बे डे का मान लेते हैं, क्योंकि सतासी दिन का टाइम, कभी सैटरडे संडे वो हो गया तो नब्बे दिन पुर गया। अब समझने वाली बात है, यदि हम चालीस करोड़ का आंकड़ा यदि तीन नंबरों को समझने की बात है, एक सौ पैंसठ करोड़, चालीस करोड़ और तीसरा नंबर की बात करें जहाँ पे दस करोड़, इन तीनों नंबर को जरा आपस में कंपेयर करके देखिए और समझ के देखिए जो आखिर इस बिजनेस में तो नेट प्रॉफिट मार्जिन क्या कहता है, जिस नेट प्रॉफिट मार्जिन में करीब करीब दस करोड़ जो उन्होंने प्रॉफिट किया है वो तो इनके पास अदर सोर्स ऑफ इनकम से ऑलरेडी इनके पास क्या है, पॉकेट में है। कहती है नहीं, ये कहाँ की पार्ट्स हैं, ये है इसका दस करोड़ जो इंटरेस्ट की पार्ट। हाँ, दस करोड़ में केवल और केवल एक करोड़ का आंकड़ा कहता है अदर सोर्स ऑफ इनकम है, जिसमें एक सौ पैंसठ करोड़ और चालीस करोड़, साथ में कहते हैं दस करोड़ में एक करोड़। इन तीनों का नंबर को देख लीजिए और समझ जाइए जो मार्केट में कितने रिस्क फैक्टर बनी है और रिस्क फैक्टर नब्बे दिन के लिए कहता है, और क्या बाकी कंपनियों में भी इसी तरह इसी तरह की रिस्क है कि नहीं है।
के लिए डेटर्स प्रॉफिट रेशियोज को समझना पड़ेगा और इसका आंकड़ा से हमने ये देखा तो इनका एक चार्ट के बेसिस पे ये डिसाइड नहीं किया जा सकता कि मार्केट में इनकी ग्रो लेवल क्या क्या है। यहाँ पे यहाँ पे ग्रो लेवल दर्शाती है कि कंपनी में फंडामेंटली क्या कहती है, स्ट्रॉन्ग टू स्ट्रॉन्ग पे कंपनी का कामकाज है। जहाँ पे ये भी देखा गया कि यदि इनकी एसेट्स पचास परसेंट बढ़ती है, लायबिलिटी भी बढ़ती है, वो भी नियर लेवल से। ऐसा कौन सा काम जहाँ पे केवल तीन परसेंट के आसपास आपस में करीब देखा है तो करीब करीब कह सकते हैं कि दस परसेंट के आपस आसपास आसपास की गैपअप है एसेट्स और लायबिलिटी को इंक्रीज करना, नियर अबाउट की बात कर रहा हूँ। यदि इन्हीं पार्टों को देखा जाए तो कंपनी पुरानी कुछ अपने हिस्टोरिकल रिपोर्ट रिकॉर्ड के बेसिस पे जो सेल्स का आंकड़ा था वो ईयरली तीन साल में तो एक अच्छी खासी ग्रो दिया, प्रॉफिटेबिलिटी को लेकर कहती कि अच्छी खासी ग्रो दिया है लास्ट दो तीन सालों के डेटाबेस में, लेकिन प्रॉफिट के अकॉर्डिंग और सेल्स के अकॉर्डिंग जो कि स्टॉक प्राइस सीजीआर था वो नहीं कर में डिक्लाइनिंग पोजीशन है जो कि रिटर्न ऑन इक्विटी इनको सपोर्ट नहीं दे पाती है। तो केवल इसके सपोर्ट के बेसिस पे मार्केट ने थोड़ा सा उछाल तो बनाई है, लेकिन प्रॉफिट बुकिंग का असर ज़्यादा देखने को मिलता है, अर्थात कुछ सेंटिमेंटल अपडेट देता है इसको लेकर के। यहाँ पे कोई सेंटिमेंटल फिलहाल के लेटेस्ट कोई अपडेट नहीं है इसको लेकर के, ना कोई पीपीटी बात किया है कंपनी ने, लेकिन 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 बात किया जाए तो ट्रेंडिंग व्यूज़ का लास्ट तीन सालों के डेटा देखा जाए तो ट्रेंडिंग व्यू पिछले कुछ दिनों से लगातार गिरावट वाली सिचुएशन से बनी है। चाहे हम किसी भी टाइम फ्रेम के हिसाब से देखें तो यहाँ से देखिए मार्केट क्या कर रही है, मार्केट गिरने के लिए मजबूर हो रही है, मार्केट लगातार क्या कर रही है, अपनी सीढ़ियाँ को सीढ़ियाँ सीढ़ियाँ दर सीढ़ियाँ में गिरावट ही गिरावट का देखने को, मतलब ट्रेंडिंग। जबकि इसमें वॉल्यूम देखिए, वॉल्यूम क्या है, वॉल्यूम तगड़ी आई, मतलब मार्केट को कुछ सेंटिमेंटल छोड़ा गया और कुछ बड़े प्लेयर आए, कुछ बड़े प्लेयर निकले, और यही कुछ आंकड़ा कहता है। जबकि इनकी निवेशकों की तादाद में कहती कोई बल्क डील नहीं है, कोई इस तरह की बल्क डील शामिल नहीं है, लेकिन मार्केट में वॉल्यूम तो आई। कैसे, तो इसकी तरफ भी देखा जाए तो यहाँ कहती है तो लोअर वॉल्यूम को टच कर रही है, लोअर लोअर वॉल्यूम वैल्यू को टच कर रही है लगातार लगातार ही एक निचले स्थान पे। क्या लगता है आने वाले समय में एक कंपनी की ग्रोथ लेवल बनेगी या नहीं? तो दोस्तों देखा जाए तो फंडामेंटल में ऐसा कोई भी एंगल्स नहीं था जहाँ पे ऐसा कुछ दिक्कत देखने को मिला है। कंपेरिजन तो एक जगह छोड़ दिया जाए जहाँ पे इकतीस करोड़ के बेसिस पे कितना प्रॉफिट कमाती है, केवल पचासी लाख का प्रॉफिट कमाती है। ये कुछ एक्सेप्शनल केस हो सकता है, लेकिन पहले भी कंपनी ने <clears throat> करीब करीब दस परसेंट के आसपास की क्या बनाई थी, नेट प्रॉफिट मार्जिन क्रिएट किया।
क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस। जबकि इनकी पीयर्स की तरफ देखा जाए तो पीयर्स में कहती है तो यहाँ भी comparison to the other company भीड़ का आंकड़ा काफ़ी कम कहता है। और यदि मार्केट में यहाँ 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 भीड़ बढ़ती है, हो सकता है एक दो चार भीड़ यहाँ भी बढ़ता है तो चार पाँच परसेंट भी बढ़ता है, तो मार्केट को क्या मिलेगा, बूस्ट मिलेगा। लेकिन फिलहाल क्या कहता है, फिलहाल कहता है इनकी अगेंस्ट चल रही है एज पर द फंडामेंटल की बेसिस। जबकि डिमेरिट की बात उन्होंने ज़्यादा रखा है, क्यों कि निवेशकों की बात करें तो निवेशक में यहाँ एफ प्रमोटर के अलावा कौन बैठा है, प्रमोटर यहाँ पे अपनी होल्डिंग को लगातार बेच के निकल रही है, ऐसा ही देखने को मिलता है, जहाँ पे अड़तालीस परसेंट से बच के आज तैंतीस परसेंट के आस आखिर गया कहाँ, जहाँ पे डीआई ने अपनी होल्डिंग होल्डिंग को लगातार बेचा है और सबके सब शिफ्ट कहाँ किया, भाई के पास, पब्लिक के पास शिफ्ट किया है। और ये कुछ आंकड़ा देती है, और पब्लिक में कुछ बड़े लोग भी बैठे हैं और कुछ बड़ी कंपनियां भी बैठी हैं जिनके पास अच्छा खासा यहाँ पे होल्डिंग दो दो परसेंट आती है। लेकिन नया प्लेयर की बात करें तो नए प्लेयर तो लगातार मार्केट में आ रहे हैं, जो कि पहले करीब बीस बाईस हज़ार के आसपास थे, वहाँ पच्चीस हज़ार के आसपास, जो इनकी सेंटिमेंट को दर्शाता है। एनालिसिस के पार्ट इसके बारे में ये कहते हैं कि बाकी डिविडेंड्स की पार्ट और बाकी सारी चीज़ों को लेकर कहती है हमें कुछ में गिरावट, कुछ में अच्छी नहीं है, कुछ में रिस्क फैक्टर भी बनती है comparing to the debtors ratios को लेकर के। ये इनका ट्रेंडिंग व्यू को हमेशा समझना चाहिए कि मार्केट ट्रेंडिंग किस रस में चल रही है। फिलहाल ट्रेंडिंग के लिए हमें वॉल्यूम को बिल्कुल देखना पड़ेगा। तो मार्केट में जो वॉल्यूम की एनालिसिस की पार्ट है उसमें क्या है, क्या प्राइस बढ़ रही है, वॉल्यूम बढ़ रही है, प्राइस बढ़ रही है पर वॉल्यूम नहीं बढ़ रही, वॉल्यूम स्टेबल है, क्या प्राइस बढ़ रही है वॉल्यूम गिर रही है, ऐसा सिचुएशन नहीं था। ये कुछ इन सब चीज़ों को एक बार समझना पड़ेगा और इसके लिए डीपली भी लेके आएंगे। तब तक के लिए दोस्तों किसी भी स्टॉक को लेकर के हमारे तरफ से कोई भी रिकमेंडेशन या एडवाइजरी नहीं होता। यदि कंपनी ने कहा कि हम अलग अलग सेक्टर में कंपनी कामकाज करती है तो क्या सेगमेंट वाइज डेटा भी सामने रखती है, तो कहती नहीं, नहीं ऐसा रखती नहीं है। और मैं किसी भी कंपनी को लेकर किसी स्टॉक को लेकर ट्रेडिंग भी नहीं करता हूँ, ना कोई एडवाइजरी के पास शामिल है, only as a learner part. यदि वैल यदि वैल्यूएशन वैल्यू ऐड होती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Better Learning Awareness करने के लिए आप ज्वाइन बटन को क्लिक कर सकते हैं। मिलते हैं कुछ नई स्टडी के साथ, न्यू कंसेप्ट के साथ, न्यू स्ट्रेटजी के साथ, और तब तक के लिए thank you so much for joining here दोस्तों।